सो वेलकम बैक. तो आज की इस video में बात करने वाले हैं चैप्टर दो class six के लिए और लेक्चर वन है और बाय पप्पू गुरु। दोस्त मैं हूं पप्पू गुरु और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल science mahal. तो दोस्त आज की इस video में बात करेंगे jal chapter नंबर दो है और class six के लिए है और लेक्चर वन और बाय पप्पू गुरु, और ये 2021 के लिए है दोस्त, ये 2021 के है, ये 2021 के लिए है, ठीक है। तो दोस्त आज के इस video में सबसे पहले जल दिया हुआ है चैप्टर का नाम। तो दोस्त सबसे पहले जल जानेंगे कि जल क्या होता है। दोस्त जल जो है ना ये एक यौगिक है। जल क्या है दोस्त? ये एक यौगिक है जो दो तत्वों को मिलने से बना, एक हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन। दोस्त कहने का मतलब यौगिक समझ रहे हो? यौगिक कहने का मतलब दोस्त होता है दो चीज़ों, मतलब दो तत्वों का मिलान आपको कहलाता है दोस्त यौगिक। तो उसी प्रकार दोस्त जब हाइड्रोजन देखिए एक आपका तत्व है, हाइड्रोजन के दो परमाणु और ऑक्सीजन के एक परमाणु मिल के दोस्तों बन गए आपके क्या यौगिक बने हैं, जिसको बोलते हैं एच टू ओ। तो दोस्त यही है जल का सूत्र। दोस्त जल का यही सूत्र है। तो जल आप समझ गए होंगे कि जल क्या होता है। इसका अगर परिभाषा बात करें तो परिभाषा देखिए इसका ये हो सकता है। देखिए दोस्त जल या पानी बात सेम है। जल या पानी आम एक रासायनिक पदार्थ है जिसका अणु दो हाइड्रोजन परमाणु और पीने के पानी के लाभ एक ऑक्सीजन परमाणु से बना है, जिसको बोलते हैं एच टू ओ, ठीक है, जिसको बोलते हैं एच टू ओ। यह सारे प्राणियों के जीवन का आधार है। जी हाँ दोस्तों, जल जो है यह सारे प्राणियों के लिए यह क्या है, यह आधार है। आमतौर पर जल शब्द का प्रयोग द्रव्य अवस्था के उपयोग में लाया जाता है। यह ठोस अवस्था, गैसीय अवस्था में भी पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, जल जो है ठोस, द्रव्य और गैस के रूप में पाया जाता है। समझ गए? अब आपको मन में डाउट आ रहा होगा कि ठोस, द्रव्य, गैस क्या होता है। तो चलिए हम ठोस को पहले समझ लेते हैं। दोस्तों आप क्या बर्फ जानते हैं? बर्फ, बर्फ जो होता है आपको ठोस होता है, आपको ठोस होता है बर्फ। और बर्फ ये ठोस होता है तो ठोस को अगर, अगर बर्फ को अगर पिघलाएं दोस्त तो ये पानी हो जाता है। ये जो पानी हुआ ना दोस्त, तो वही हो गया आपको द्रव्य। क्या हो गया? द्रव्य हो गया, समझे? यह हो गया आपको द्रव्य। और दोस्त क्या आप कभी जब घरों में खाना बनता है, क्या आपने देखा है कि जब खाना बनता है तो उसमें का जो पानी है ऊपर की ओर उड़ता है, यानी कि वो हो गया दोस्त। जब मान लेते हैं, मान लेते हैं कि ये आपको चूल्हा है, मान लेते हैं कि ये आपको चूल्हा है, इस पर कोई खाना चढ़ा हुआ है, सपोज तसला है ये। जब इसमें से मान लेते हैं दोस्त, अब आग लहराते हैं हम, आग लहराते हैं तो इसमें से जो निकलते हैं ना भाप, जो भाप निकलते हैं दोस्त, वही आपको होते हैं क्या, गैसीय रूप में होते हैं। तो जल समझ गए कौन कौन रूप में होते हैं, ठोस, द्रव्य, ठोस, द्रव्य, गैस। समझ गए। जल तीन, जल की तीन अवस्थाएँ हैं, ठोस, द्रव्य और गैस। चलिए तो अब आगे देख लेते हैं क्या है। अब दोस्तों सवाल है कि जल कहाँ कहाँ से आता है, जल जो है कहाँ कहाँ से प्राप्त होता है। ये बच्चा वाला सवाल है दोस्त, ये बच्चा वाली सवाल है। तालाब, चापाकल, नदी, पोखरा, वर्षा, झरना इत्यादि से आता है। जी हाँ दोस्तों, जल जो है कहाँ कहाँ से आता है, तालाब से आता है, चापाकल, नदी, पोखरा, झरना इत्यादि हर जगह से आता ही आता है। ठीक है दोस्त, तो आप समझ गए होंगे कि मतलब जल कहाँ कहाँ से आता है, ये तो आप सबको पता होगा। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं। चलिए आगे देख लेते हैं दोस्त, वर्षा का जो जल है ना, वर्षा का जो पानी है वो कहाँ जाता है। वर्षा का जो पानी है, जैसे बादल है, जब पानी गिरा तो ये, ये जो कहाँ गया, इसका जल कहाँ गया। तो दोस्त क्या आप जानते हो कि पृथ्वी का दो बाटा तीन भाग, यानी आधा से भी ज़्यादा क्या है, पचहत्तर प्रतिशत भाग क्या है, आपको पानी ही पानी है। तो इस जल का अधिकांश भाग जो है ना समुद्र महासागरों में चला जाता है। जल का अधिकांश भाग कहाँ चला जाता है, समुद्र तथा महासागरों में चला जाता है। जी हाँ दोस्तों, आपको पता हो गया होगा। और भूमि में यार नदियों के जरिए भी भाग जाता है। ठीक है, हम ये कह सकते हैं कि वर्षा का जो जल है ना, खेत खलिहान, पोखरा, नदी, तालाब, समुद्र इत्यादि जगहों पर क्या होता है, चला जाता है। तो वर्षा का जल कहाँ जाता है, चले जाता है, और भूमि पर भी रहता है और भूमि के अंदर चले जाता है। ठीक, ये तो मतलब हो गया कि ये वर्षा का जल कहाँ कहाँ जाता है, तो आप समझ गए होंगे। तो नहीं समझ में आती है तो video के कमेंट में बताइए, मैं आपका सोल्यूशन बताऊंगा। तो चलिए आगे देखते हैं दोस्त। आगे जानना है हमको जल चक्र। तो यहाँ जल चक्र के बताया गया है, जल चक्र क्या होता है। तो उत्तर में लिखा हुआ है ऊपर, उत्तर में लिखा हुआ है ऊपर। तो सबसे पहले हम ऊपर चलते हैं, बिना रोक टेक के ऊपर आए, और ये आपको फोटो दिख रहा होगा दोस्त, ये आपको फोटो दिख रहा है, ये आपको दिख रहा है, ये है आपके बादल। लाल पेन जरा कर लेते हैं तब आपको अच्छी लगेगी। ये है आपको बादल दोस्त, ये आपको क्या है, बादल है, ये भी बादल है। ठीक है दोस्त, ये आपका सूर्य की प्रकाश है, ठीक है दोस्त, ये नदी है, ये भूमि है, समझे? यह नदी है, यह बादल है, यह सूर्य की प्रकाश है, यह जमीन है। ओके दोस्त, तो आज हमको जानना है जल चक्र। तो दोस्त देखो, जल चक्र कहने का मतलब हम आसानी से कह सकते हैं ना कि जल को स्थान बदलना कहलाता है आपको जल चक्र। और जल स्थान कब बदलता है दोस्त? तो देखो दोस्त, जब सूर्य की किरणें जब पड़ती है ना दोस्त भूमि पर और समुद्र में, तो दोस्त ये जो वाष्पीकरण होकर जल ऊपर चला जाता है। वाष्पीकरण का मतलब क्या होता है दोस्त? वाष्पीकरण का मतलब होता है जल को ऊपर जाना, वाष्पीकरण कहलाता है। समुद्र के जल जो है ना ऊपर जाना आपको कहलाता है वाष्पीकरण। और वही जब भूमि पर पड़ता है तो भूमि पर के जो पेड़ पौधे हैं उनका जो जल है ना पत्तियों पर से जब जाता है ना तो वो कहलाता है आपको वाष्पोत्सर्जन। क्या कहलाता है? वाष्पोत्सर्जन। जब दोस्त पेड़ पौधे का जल और नदी का जल दोनों जब आपस में मिलते हैं ना, जब आपस में मिलते हैं तो दोस्त ये बादल का निर्माण करते हैं। क्या का निर्माण करते हैं? बादल का निर्माण करते हैं। और वही बादल जब पानी जब होता है, जब पानी होता है तो वो नीचे की ओर गिरता है, गिरता है तो वो भूमि पर भी गिरता है और कुछ समुद्र पर भी गिरता है। तो दोस्त हम ये कह सकते हैं जल चक्र का मतलब कि भूमि से ऊपर और ऊपर से नीचे ऐसे चक्र चलने की प्रक्रिया को बोलते हैं जल चक्र। समझे दोस्त? यानी कि भूमि से ऊपर और ऊपर से नीचे, भूमि से ऊपर और ऊपर से नीचे जाने की प्रक्रिया को बोलते हैं हम जल चक्र। समझे? जल का मतलब समझ रहे हैं और चक्र का मतलब घूमना, यानी जल को यहाँ से यहाँ घूरना क्या कहलाएगा? जल चक्र। समझ गए? तो चलिए दोस्त अब चलते हैं आगे। तो आगे दोस्त हमको जाननी है, क्या हमने जाना? जल चक्र। अब देखते हैं दोस्त वाष्पन के लिए, वाष्पन के लिए ऊष्मा कहाँ से मिलती है? जी हाँ दोस्तों, कोई मान लेते हैं ये समुद्र है, मान लेते हैं ये समुद्र है दोस्त, और समुद्र में पानियाँ हैं, समुद्र में मान लेते हैं पानी है, समुद्र में पानी है, और पानी है तो इसको ऊष्मा कहाँ से मिलता है? मतलब ऊष्मा समझ रहे हैं, गर्मी, इसको गर्मी कहाँ से मिलता है? तो एक तो दोस्त सूर्य से मिलता है, एक तो सूर्य से मिलता है, मिलता है, एक तो सूर्य से मिलता है, मिलता है ना, एक सूर्य से इसको मिलता है और एक आग। तो हम ये कह सकते हैं कि वाष्पन के लिए जल को ऊष्मा कहाँ कहाँ से मिलती है? लिख लीजिए, नोट्स में लिख लीजिए। तो उत्तर लिख लीजिए आग, आग और हो जाएगा सूर्य के प्रकाश, सूर्य की प्रकाश।
समझे? तो ये हो गया। तो चलिए अब आगे चलते हैं। अब लिखा हुआ है, क्या पेड़ पौधे भी जल की बर्बादी करते हैं? जी हाँ दोस्तों, देखिए दोस्त, हम लोग तो अगर मुंह धोना है तो पानी एक लोटा के बजाय एक बाल्टी ले लेते हैं। क्या पेड़ पौधे भी मुंह धोने के लिए एक बाल्टी ले लेते हैं? नहीं ना। तो दोस्त ये कह रहा है कि क्या पेड़ पौधे भी जल की बर्बादी करते हैं हम लोग की तरह? क्या पेड़ पौधे भी हम लोग की तरह जल की बर्बादी करते हैं? तो दोस्तों ये जल जो है, पेड़ जो है ना, हमारी तरह ये जल की बर्बादी नहीं करते हैं। ये अब कुछ जल अपने पत्तियों में, यानी अपने जो है ना उसके भाग पौधे के, तो वो अपने किसी एक भाग में जमा रखते हैं और वह फिर वायुमंडल में छोड़ देते हैं। तो दोस्त आपको समझ में आ गया कि पेड़ पौधा जो है जल की बर्बादी नहीं करते हैं, समझे? वे अपने अतिरिक्त जल को अपने किसी भाग में जमा करके रखते हैं, ठीक है। और पौधा जो है हमारी तरह भी भोजन बनाती है, लेकिन वह सूर्य की उपस्थिति में अपना भोजन बनाता है, ठीक है, और जल को है कुछ भागों में रख लेता है, समझ गए। तो चलिए अब आगे देखते हैं कि क्या है। तो दोस्तों आगे है वाष्पीकरण। <coughs> वाष्पीकरण किसे कहते हैं? दोस्तों वाष्पीकरण हमने पढ़ा अभी नहीं है, लेकिन फिर भी अब हमने कुछ कुछ जल चक्र में समझा है। दोस्तों वाष्पीकरण की परिभाषा आप लिख सकते हैं, उत्तर लिखिए, हम लिख रहे हैं, आप लिखिए। पानी को, पानी को, पानी को साफ नहीं चल रहा, पानी को ऊपर उठना, उठना, पानी को ऊपर उठना क्या कहलाता है? वाष्पीकरण, वाष्पी, वाष्पीकरण, समझे? पानी को ऊपर उठना क्या कहलाता है? वाष्पीकरण। अब दोस्तों बात आती है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद दोस्तों आती है वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं? वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं? तो दोस्तों पानी के ऊपर उठना क्या कहलाता है? वाष्पीकरण। लेकिन आपने सही नहीं सुना है, गलत सुना है। दोस्तों अगर समुद्र के पानी अगर ऊपर उठेगा तो वाष्पीकरण कहलाएगा। अगर दोस्तों समुद्र के अलावा अगर मान लेते हैं पेड़ पौधे के जो जल है, मान लेते हैं कि पेड़ पौधे के जो आपको जल अगर, अगर आपको ऊपर गया दोस्त, तो वो कहलाता है आपको वाष्पोत्सर्जन, ठीक है। तो हम उत्तर लिख सकते हैं ऐसे, पेड़ पौधे के, पेड़ पौधे के जल को ऊपर जाना वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। समझे दोस्त? पेड़ पौधे के जल को ऊपर जाना क्या कहलाता है? वाष्पोत्सर्जन। ठीक है, तो ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अन्यथा ये आपको चली जाएगी। तो चलिए अब आगे चलते हैं। तो दोस्तों अब बात आती है वर्षा क्या होता है। दोस्तों वर्षा क्या होती है, तो यहाँ उत्तर लिखा है वायु भारी हो जाती है तो नीचे की ओर गिरने लगती है, उसे वर्षा कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। दोस्तों ये पेड़ है, ये पेड़ है, ये समुद्र है, इसका जल और इसका जल, इसका जल और इसका जल जब आपस में मिलते हैं और दोनों ऊपर की ओर उठते हैं ना दोस्त, तो ऊपर की ओर उठते हैं तो वह धीरे धीरे जब ऊपर की ओर जाते हैं तो वह इतनी ठंडी हो जाती है कि उसका जो कण है ना वो मतलब भारी हो जाती है, वो इतना ठंडा हो जाता है कि वो ऊपर जाके वो भारी हो जाती है। और वो जो भारी हो जाती है तो जल कण के रूप में दिखाई देने लगता है। और वही जल के बूंदे जब भारी हो जाती है ना वायु में, तो वह नीचे की ओर गिरने लगती है। और वही गिरने की जो प्रक्रिया है ना कहलाती है आपको वर्षा। समझे? यानी हम ये कह सकते हैं कि वायुमंडल में जल भारी हो जाती है तो नीचे की ओर गिरने लगती है, वही गिरने की प्रक्रिया को बोलते हैं हम वर्षा। समझे? तो चलिए अब बात कर लेते हैं आगे की ओर। अब आगे दिया होगा दोस्तों, आगे दिया होगा आपको, यदि काफ़ी समय तक वर्षा न हो तो क्या होगा। यदि काफ़ी समय तक वर्षा न हो तो, सॉरी, यदि काफ़ी समय तक वर्षा हो तो क्या होगा। तो लिखिए उत्तर, जब वर्षा, जब वर्षा होगी तो जीव जंतु का अस्तित्व, अस्तित्व समाप्त, समाप्त हो जाएगा। दोस्तों यदि काफ़ी समय तक वर्षा हो तो क्या होगा, तो वर्षा होगा तो जीव जंतु जो है ना उसका अस्तित्व खत्म हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो ये तो आपको पता ही होगा। और मतलब घर द्वार जितना है ना सब बह जाएंगे और भूमि पर पानी की कमी ही नहीं रहेगा, मतलब इतना पानी हो जाएगा कि सब घर द्वार बहने लगेंगे। ठीक है, ये हो सकता है। और जीव जंतु क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे। ठीक है, तो चलिए अब आगे जानते हैं कि क्या होता है आगे।
हम्म, क्या छपा गई, क्या छपा गई, क्या छपा गई। और यहाँ है दोस्तों, यदि काफ़ी समय तक वर्षा न हो तो वहाँ था कि हो तो क्या कहलाएगा, क्या होगा, और यहाँ न हो तो क्या होगा। तो इसमें भी है, सब लिखिए, स्थान, स्थान सूखा, सूखा पड़ जाएगा। कहने का मतलब है दोस्तों, अगर यदि काफ़ी समय तक वर्षा ना होगा तो क्या होगा, तो स्थान सूखा पड़ जाएगा, समझे, स्थान सूखा पड़ जाएगा और जो है सो कि खेत उत नहीं होगा तो हम लोग भी धीरे धीरे मतलब मर ही जाएंगे। तो और वायुमंडल भी क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, ठीक है, जिससे ज्वालामुखी फटने की डर है, ठीक है। तो यदि यही है कि यदि काफ़ी समय तक वर्षा ना हो तो हमारा वायुमंडल गर्म हो जाएगा और मतलब बहुत सी परेशानियां आ सकती है, ठीक है। चलिए तो अब आगे चलते हैं। आगे दोस्तों सुखाड़ किसे कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, अभी हमने पढ़ा सुखाड़ किसे कहते हैं। तो लिखिएगा दोस्तों, जब हमारा वायुमंडल, उत्तर लिखिए दोस्त, वायुमंडल, वायुमंडल गर्म हो जाती है तो, गर्म हो, गर्म हो जाती है तो, गर्म हो जाती है तो नदी तालाब सूख जाते हैं, सूख जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, वायुमंडल गर्म हो जाती है और क्या होता है, नदी तालाब सूख जाते हैं, तो वही होता है आपको सुखाड़, समझे दोस्त। वायुमंडल हमारा है ना बहुत गर्म हो जाएगा और नदी तालाब जितना भूमि में सब सूख जाएगा, तो वही कहलाता है आपको सुखाड़, ठीक है। तो चलिए अब आगे चलते हैं। नहीं समझ में आता है तो कमेंट में बताया कीजिए। अब दोस्तों आता है जल संग्रहण किसे कहते हैं। देखिए जल आप समझ रहे हैं, संग्रहण का मतलब होता है दोस्तों जमा करना। क्या होता है, जमा करना होता है। तो दोस्तों जल को जमा करना, मान लेते हैं ये बादल है और बादल से पानियाँ गिरा, और बादल से पानियाँ गिरा तो हमने एक गड्ढा में जमा कर लिया, और जमा कर लिया तो वही हो गया आपको जल संग्रहण, ठीक है दोस्त। और बादल कैसे बनते हैं, बादल पता है ना कैसे बनते हैं। तो चलिए हम अब कुछ प्रश्न को डिस्कस कर लेते हैं। और हाँ, और लास्ट में दोस्तों बादल कैसे बनते हैं, लास्ट में है बादल कैसे बनते हैं। तो दोस्तों देखिए, समुद्र का जल और पेड़ पौधे का जल जब ऊपर जाकर दोनों मिलते हैं ना, यानी संघनन, संघनन का मतलब मिलना। जब समुद्र का जल और और भूमि का जल जब मिलते, ऐसे पेड़ पौधे के जल होते हैं ना, वो मिलते हैं ना, तो बादल बनते हैं, यानी संघनन होकर क्या होते हैं, बादल बनते हैं। तो ये होता है। तो दोस्तों अब चल लेते हैं और कुछ सवालों को डिस्कस कर लेते हैं। तो चलिए अब सवाल को डिस्कस कर लेते हैं। अगर आपको सवाल अच्छी लगेगी और तो उसमें उत्तर आप बताने का प्रयास कीजिएगा, नहीं तो आप video के कमेंट में बताइएगा कि समझ में नहीं आया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सवाल है आपके पास, सवाल है दोस्तों कि कलर थोड़ा चेंज कर लेते हैं ना, हरा। सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए, सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। सवाल है निम्नलिखित सॉरी निम्नांकित में से कौन सी प्रक्रिया बादल बनने में शामिल है? निम्नांकित में से कौन सी प्रक्रिया बादल बनने में शामिल है? वाष्पन, वाष्पन के बाद संघनन, ऊर्ध्वपातन, संघनन। दोस्तों आप इसका उत्तर बता सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब अगला प्रश्न देख लेते हैं कि क्या है। अगला प्रश्न है निमा निम्नांकित में से कौन बाढ़ से संबंधित नहीं है? इसमें से कौन ऐसा अति है जो बाढ़ से संबंधित नहीं है? तो यह है पहला है जान माल की क्षति, जान माल की क्षति, ये मतलब बाढ़ से संबंधित है, बाढ़ आने पर जान माल की क्षति हो सकती है, वो पूछ रहा है। तो देखिए अब देखिए मिट्टी का अपरदन, मिट्टी का अपरदन, इसमें से बताइए कौन संबंधित नहीं है? बीमारियों का कम होना और पेयजल दूषित होना, इसमें कौन है जो संबंधित नहीं है बाढ़ से? चलिए आप उत्तर बता दीजिएगा, ठीक है। अब है दोस्तों रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। जल को वाष्प में बदलने के या परिवर्तन का मतलब बदलने, परिवर्तन करने के प्रक्रम को क्या कहते हैं? जल को वाष्प में बदलने के प्रक्रम को क्या बोलते हैं? आप तो समझ ही गए होंगे, तो चलिए ये भी बना लीजिएगा। अब है दोस्तों, अब हमने बताना भूल गया, कुआँ में जल की आपूर्ति कहाँ से होती है, यानी कुआँ चापाकल में पानी कहाँ से आती है, हमने आपको नहीं बताया, लेकिन बताते हैं कुआँ चापाकल में पानी जो है ना भौम जल से आता है, भूमि के अंदर से आता है, भौम जल से, ठीक है। तो इसमें आप भर दीजिएगा। और फिर है पौधे के वाष्पन द्वारा, पौधे के वाष्पन द्वारा जल की बर्बादी क्या कहलाती है? पौधे के वाष्पन द्वारा जल की बर्बादी क्या कहलाती है? तो आप समझ गए होंगे। तो चलिए आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करते हैं। video अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, और एक अच्छा सिक्स के लिए था, ठीक है। और 2021 की बात कर रहे हैं हम, तो चलिए video समाप्त हुआ।